Hi guys, welcome और welcome back to Law Giri. How are you all doing? आज हम डिस्कस करेंगे all India bar exam 16 के बारे में। तो सबसे बड़ी कंफ्यूजन यही है कि bare acts with notes allowed है या नहीं, ठीक है ना, और प्लस क्या बुक्स अलाउड है, ठीक है। तो मैं क्लैरिटी देना चाहती हूँ इस चीज़ पे। मैंने उनको ईमेल किया एंड उन्होंने क्लियर किया कि हम only bare acts without notes ही अलाउ करेंगे, ठीक है ना, only bare acts without notes. No doubt मैंने एक वीडियो करी थी, बहुत सारी वीडियोस करी थी। आ, पहले मैंने बोला कि bare acts without notes allowed हैं, जब इन्होंने Notification एक लाइन लिखी अपनी you know instructions में, ठीक है। उसके बाद आ, वो इंस्ट्रक्शन जो थी, जो इंस्ट्रक्शन के अंदर वो लाइन थी वो डिलीट हो गई। तो मैंने कहा कि नहीं, अब आप बेयर एक्ट्स लेकर जा सकते हो, बुक्स भी लेकर जा सकते हो, because मुझे लगा इन्होंने कोई क्लैरिटी प्रोवाइड नहीं करी है। अगर इतना बड़ा एग्जाम है, all India bar exam, lawyers बनते हो आप वो एग्जाम क्लियर करने पे, राइट। तो मुझे लगा इतना बड़ा एग्जाम है, थोड़ा मतलब ये करेंगे, क्लैरिफाई करेंगे कि कैसा क्या अलाउड है, बट इन्होंने कोई क्लैरिफिकेशन नहीं दी है। इवेंचुअली मैंने ईमेल किया इनको so that we can have our clarity, so that हमें एग्जाम के टाइम पे प्रॉब्लम ना आए, राइट। तो हम वो ईमेल पढ़ेंगे एक साथ। एंड क्योंकि अब मैं आपको क्लियर कर देती हूँ कि बेयर एक्ट्स विदाउट नोट्स ही अलाउड है, मतलब आप बेयर एक्ट्स विदाउट नोट्स ही लेकर जा सकते हो, विद नोट्स वाले बेयर एक्ट्स नहीं लेकर जा सकते हो। मैं सिंसियर अपॉलोजीज, मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करती हूँ हमेशा, अगर गलती हुई तो माफ़ कर देना। एंड डिले हुआ वीडियो में because मैं ठीक नहीं थी, तो ये only bare acts without notes allowed है, नंबर वन। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम ईमेल में पढ़ेंगे, right. How to prepare now, ठीक है, अब कैसे प्रिपेयर करना है। बहुत लोग डर रहे हैं कि डिफ़िकल्ट होगा, बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं है। तो क्या हुआ, बेयर एक्ट्स अलाउड हैं तो सिर्फ मतलब बेयर एक्ट्स तो अलाउड है ना, बिना बेयर एक्ट्स के हाँ आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। With bare acts even without notes वालों में से भी बहुत बहुत पेपर आप सॉल्व कर सकते हो, राइट। तो टेंशन वाली कोई बात नहीं है, मैं आपको बताऊंगी कैसे प्रिपरेशन करना है। अभी टाइम है हमारे पास, ठीक है ना, एंड ऑफ अक्टूबर में आपका एग्जाम है, टाइम है, मैं भी आपको प्रैक्टिस करवाऊंगी, बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो के साथ।
Yeah guys, welcome to Law Giri. I hope you have subscribed to Law Giri's YouTube channel and hit that bell notification on so that you do not miss any of our videos. And I hope you're following us on Instagram. We're there by the name at I am Law Giri. We do pretty motivational stuff out there if you want to stay happy, if you want to stay motivated, and if you want to stay connected a little more with Law Giri, then do follow us on Instagram.
All India bar exam को मैंने ईमेल करी और पूछा कि हमें बताओ, क्लियर करो कि क्या अलाउड है क्या नहीं अलाउड, राइट। तो उन्होंने रिप्लाई किया, dear candidate, bare acts are allowed without comments without notes, मतलब कमेंट्स भी नहीं होने चाहिए और नोट्स भी नहीं होने चाहिए। मतलब क्या, जैसे हम अगर आप ऑनलाइन डालोगे ना कोई भी बेयर एक्ट, जैसे हिंदू मैरिज एक्ट डालते हो या कोई भी डालते हो, आईपीसी डालते हो, तो जैसा आता है ना वहाँ पर बिल्कुल सिर्फ टेक्स्ट आएगा, सिर्फ बेयर एक्ट का टेक्स्ट आता है, वैसा बेयर एक्ट अलाउड है और वो मार्केट में अवेलेबल है। बहुत सारी कंपनीज ने अपने बेयर एक्ट लॉन्च किए हैं वैसे से। नहीं तो आप प्रिंट आउट भी निकाल के लेके जा सकते हो, बट वो ज़्यादा महंगा पड़ जाएगा। Instead you should buy the bare acts without notes, right. Without highlight मतलब आप मार्क भी नहीं कर सकते हो, ठीक है ना, यही मतलब हुआ इसका। हाईलाइट, विदाउट हाईलाइट का मतलब मुझे तो ये लग रहा है कि आप मार्क भी नहीं कर सकते हो कुछ भी, तो उसमें मार्किंग भी नहीं करनी, बिल्कुल क्लियर प्लेन बेयर एक्ट्स लेकर जाने सो दैट आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। क्लियर हो गया, ठीक है। Without comments, without notes, without highlight, तो ऑब्वियसली हमारी बुक्स तो क्रॉस आउट हो गई, ठीक है ना, बुक्स आर नॉट अलाउड, ठीक है। अब देखते हैं क्या है आगे। प्लीज स्क्रीनशॉट ले लीजिए सिलेबस का, सिलेबस का स्क्रीनशॉट ले लीजिए सो दैट हमें कोई कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है ना। अब मैं आपको बताती हूँ कि कैसे हैंडल करना है इस सिलेबस को, राइट। तो दो टाइप के आपके सब्जेक्ट्स हुए, एक सब्जेक्ट कौन सा हुआ जिनका तो आप बेयर एक्ट कैरी कर सकते हो, राइट। तो इसमें से हमारी बेस्ट पार्ट क्या हुई, हमें लर्न करने की जरूरत नहीं है, इंस्टेड हमें क्या सीखना है, how to find answers, how to find answers, right. Easy, ये कोई डिफिकल्ट नहीं है, मैं आपको सिखा दूंगी। अभी हम सॉल्व करेंगे कुछ क्वेश्चंस, आज ही सिखा देना मैंने आपको कैसे करना है, थोड़ी सी भी प्रैक्टिस करी ना बस हो गया काम, कोई टेंशन वाली बात नहीं। और मेजर सब्जेक्ट्स, मेजर सब्जेक्ट्स आपके कौन से हैं जिनके आप बेयर एक्ट्स कैरी कर सकते हो, ठीक है। बहुत कम सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जिनके बेयर एक्ट्स नहीं होते, they don't have bare acts, जैसे कि हमारा टॉर्ट्स, ठीक है ना। तो उनके लिए कैसे प्रिपेयर करना वो भी हम देख लेंगे। एंड इन इस वाले पार्ट में भी जिनके आपके बेयर एक्ट्स हैं उनका भी कुछ लर्न करने की जरूरत पड़ेगी आपको, वो भी हम डिस्कस कर लेंगे, राइट। तो टेंशन वाली बात नहीं है। ये समझ में आ गया ना कि दो टाइप के हमारे सब्जेक्ट्स हैं, एक जिनका बेयर एक्ट है और एक जिनका नहीं है। पहले हम क्या करते थे, इनकी बुक्स कैरी कर लेते थे, अब बुक्स भी अलाउड नहीं है, तो हमें इनके लिए थोड़ा प्रिपेयर कर कर जाना पड़ेगा, right. Which bare acts to carry, right. ये आप दोबारा स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। अब स्क्रीनशॉट लेकर मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो मैंने अंडरलाइन किया हुआ है वो तो आपने हंड्रेड परसेंट कैरी करने ही करने हैं, right. The Indian Constitution, Indian Penal Code, Indian Contract Act, ये मतलब इसमें से बहुत major the number of questions are a lot, right. तो ये कैरी करने हैं। Specific Relief Act, Civil Procedure Code, Criminal Procedure Code, Evidence Act, Hindu laws का आपको एक बेयर एक्ट लेना है और उसमें ये सारे बेयर एक्ट्स मिल जाएंगे, फिर भी एक बार चेक कर लेना। Muslim Women Protection of Rights on Marriage Act 2019, Arbitration Act भी कैरी कर लो, ठीक है। Advocates Act, Company Law, Environmental Law, Information Technology Act, Cyber Law. अब देखो यार, दो टाइप के स्टूडेंट्स होंगे, दो टाइप के लॉयर्स होंगे। अब मेरे बच्चे लॉयर्स हो गए, ठीक है। लॉयर्स होंगे जिनको एक तो है कह रहे हैं कि हाँ हो जाएगा, हमने पेपर देखा है, हम कर सकते हैं, राइट। दूसरे होते हैं डरे हुए। अगर आपको डर लग रहा है ना, आप सारे बेयर एक्ट्स कैरी कर लो, राइट। और अगर आप कह रहे हो कि नहीं मुझे सारे बेयर एक्ट्स नहीं कैरी करने, सिर्फ इंपॉर्टेंट वाले करने, तो जो मैंने अंडरलाइन किया वो कर लो, ठीक है ना। रिस्क आप अपने सर पर लोगे। अगर सारे बेयर एक्ट्स कैरी करते हो तो आप सेफ साइड रहते हो, ठीक है ना। लेबर लॉज, लेबर लॉज बहुत सारे होते हैं, ठीक है। अब इसका अगर मैनुअल मिलता है विदाउट नोट्स वाला, विदाउट नोट्स वाला अगर मैनुअल मिलता है तो बहुत बढ़िया बात है, अगर नहीं मिलता है तो सारे एक्ट्स अलग से लेने पड़ेंगे। अगर आप पर्टिकुलर एक्ट्स लेना चाहते हो तो Industrial Disputes Act, trade trade union act, Factories Act में से क्वेश्चंस आए थे AIBE 15 के अंदर, मैटरनिटी रिलीफ एक्ट में से आए थे आपके, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। मिनिमम वेजेस एक्ट आपका इंपॉर्टेंट में आ जाता है, पेमेंट ऑफ बोनस एक्ट भी, पेमेंट ऑफ वेजेस एक्ट आप इंपॉर्टेंट मान के चलिए। मैंने टिक किया, वो लेकर जा सकते हैं या फिर सारे भी लेकर जा सकते हैं, राइट। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट जरूर लेके जाना है, मोटर व्हीकल्स एक्ट लेके जाना है, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट लेके जाना है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट लेके जाना है, बाकी आपका Land Acquisition Act, Income Tax Act, Goods and Services Tax, IPR, trademark, Copyright Act और पेटेंट्स एक्ट, ये तीन एक्ट्स आते हैं आपके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के अंदर। तो अगर अंडरलाइन वाले आप लेके जाते हैं तो राउंड अबाउट अप्रॉक्सीमेटली आपका 62 मार्क्स का पेपर आपका हो जाएगा, राइट। तो मतलब आप आराम से पास हो सकते हो। 40 क्वेश्चंस अगर आप ठीक करते हो तो आप पास माने जाते हो, राइट। तो अगर आप 40 क्वेश्चन सही कर लेते हो, 62 में से 40 ठीक होने बहुत अच्छे चांसेस रहते हैं। बट फिर भी अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते हो तो जितने भी बेयर एक्ट्स मैंने मेंशन किया उनका स्क्रीनशॉट लो और मेक श्योर कि वो आप कैरी करो, राइट। ये हो गया। विच सब्जेक्ट्स और topics do not have bare acts. अब वो कौन से सब्जेक्ट्स हैं जिनके बेयर एक्ट्स नहीं होते हैं, वो ये सारे सब्जेक्ट्स हैं। सबसे पहले हमारा आता है landmark judgments. Landmark subject judgments all subjects mostly अगर हम इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स की बात करें तो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन की आती हैं, ठीक है, बहुत सारी क्वेश्चन आती हैं। उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो कर रखा है, लैंडमार्क जजमेंट्स नाम का एक वीडियो है, उसके अंदर आप देखोगे कि uh, बहुत सारी यू नो सब्जेक्ट से रिलेटेड जजमेंट्स मैंने कवर की हुई हैं, वो भी आप देख सकते हो। बट हम सब्जेक्ट्स डिस्कस कर रहे हैं, नंबर वन कॉन्स्टिट्यूशन से आती हैं, फिर आपका आईपीसी से आती हैं, ठीक है, फिर उसके बाद आपका जो एडवोकेट्स एक्ट है उससे रिलेटेड बहुत सारी जजमेंट्स देखी गई हैं, ठीक है ना। तो ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है लैंडमार्क जजमेंट्स की, आपको आ, कुछ ना कुछ प्रोवाइड करना, लिस्ट प्रोवाइड करना, पीडीएफ करना, कुछ भी करना या समझाना, याद करवाना, ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है लैंडमार्क जजमेंट्स, राइट। ये इंपॉर्टेंट है, ये हम सब कर कर जाएंगे, ठीक है। All the lawyers all the lawyers who are appearing for this exam are going to study landmark judgments और ये हमें क्या करनी पड़ेगी, लर्न करनी पड़ेगी। अरे जो हमारे सब्जेक्ट्स और टॉपिक्स हैं वो है mediation and conciliation one to two marks का आपका है, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन आपका फोर मार्क्स का है, administrative law three marks, Muslim law आप एक से दो क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं बिकॉज एक तो हमारा मतलब एक तो बेयर एक्ट ही हम लेकर जा रहे हैं जो कि हमने इंपॉर्टेंट मार्क किया है, right. Torts one to two marks का आपका। तो अगर हम सारा कैलकुलेट करें ना, कितने का आ रहा है, मैक्सिमम थर्टीन मार्क्स का, ठीक है, अप्रॉक्स मतलब टेन टू थर्टीन मार्क्स का हमारा ये आ सकता है, ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली। तो अब दो टाइप के लॉयर्स होंगे, वो कहेंगे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता बिकॉज हमें पता है कि हम पास हो जाएंगे, बिकॉज आप, ठीक है ना, कुछ तो कहेंगे कि हाँ हम छोड़कर जा सकते हैं, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है, बिकॉज आपको पता ही होगा कि पास और फेल लिखा हुआ आता है। अगर आप फोर्टी क्वेश्चंस करेक्ट कर देते हो देन यू आर पास, अगर नहीं तो आप फेल होते हो, राइट। नंबर लिखा, नंबर्स नहीं लिखे होते हैं कि कितना स्कोर किया आपने, राइट। अगर हम bar council of india dot org की वेबसाइट चेक करते हैं, मैं स्क्रीनशॉट डाल दूंगी यहाँ पर बिकॉज मुझे अब थोड़ा ट्रस्ट कम हो गया इनके ऊपर।
आ, क्योंकि कहीं कुछ लिखते हैं कहीं कुछ लिखते हैं, वहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको 40 मार्क्स चाहिए, out of 100 you have to get 40 marks and you will be pass. There is no negative marking, right. तो अगर आप रिस्क लेना चाहो, आपकी मर्जी है, अगर आप रिस्क लेना चाहो तो आप ये ये वाला जो पार्ट है, ये वाले जो सब्जेक्ट्स हैं छोड़कर जा सकते हैं, आपका डिसीजन है, मैं नहीं कह रही हूँ, ऑप्शन दे रही हूँ आपको कि ये आप कर सकते हैं, सुजेशन, राइट। अगर नहीं छोड़कर जाना तो आप पढ़ सकते हैं, मैं आपको बता दूंगी कैसे पढ़ना है। बट लैंडमार्क जजमेंट्स वाला पार्ट मेरे प्यारे लॉयर्स आप नहीं छोड़कर जा सकते, बिकॉज अगर हम प्रीवियस क्वेश्चन पेपर्स एनालाइज करते हैं ऑल इंडिया बार एग्जाम के, तो बहुत बार बहुत ज़्यादा लैंडमार्क जजमेंट से क्वेश्चंस आ रखे हैं, तो ये वाला रिस्क हम नहीं ले सकते। हाँ, ये वाला रिस्क अगर आप लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो, राइट। हो गया, यहाँ पे समझ में आ गया कि जिनके नहीं बेयर एक्ट्स हैं या तो वो आप प्रिपेयर कर लो, मैं बता देती हूँ कैसे प्रिपेयर करना है। लैंडमार्क जजमेंट वाला पार्ट आप प्रिपेयर कर कर जाओगे, that we have to learn for sure, right. Types of questions and how to answer them. देखिए डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस हैं, मैं हर टाइप आपको समझा दूंगी कैसे आपको आंसर करना है, कौन सा इजी है, किसमें लर्न करना है, किसमें सिर्फ आपकी फाइंडिंग एबिलिटीज चाहिए, राइट। देखते हैं पहली जो हमारी कैटेगरी है, that is category number 1, check the section and answer. कुछ नहीं करना, बेयर एक्ट उठाना है, ठीक है, क्वेश्चन पढ़ना है सबसे पहले, under which section of CPC option for settlement of dispute is provided outside the court, ठीक है ना। यहाँ पे हमारे सेक्शंस दिए हुए हैं, यही सेक्शंस खोलकर देख लो कि कौन सा है इसका आंसर। इजी, 4 सेक्शंस हमें दिए हुए हैं, 80, 89, uh, सबसेक्शन 2, 89 सबसेक्शन 1, 80 सबसेक्शन 2, ठीक है ना। ये खोला, इंडेक्स में ही देखा, बल्कि इंडेक्स में ही देखा कि क्या इसका आंसर है, मतलब सेक्शन चेक किया एंड आंसर बता दिया। इजी, बेयर एक्ट से आंसर कर सकते हो ये वाले क्वेश्चंस, एंड ये गुड नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं ऐसे, गुड नंबर ऑफ क्वेश्चंस, ठीक है ना। इजीली आप बेयर एक्ट में से ये आंसर कर सकते हो, कर सकते हो ना, very easy, right. Go through the index of that subjects bare act, CPC यहाँ पे लिखा हुआ है, सीपीसी का बेयर एक्ट खोलो, देखो 80 है, 89 है, क्या है, ठीक है ना, और मार्क कर दो आंसर, राइट, हो जाएगा। इसका आंसर है सी, राइट। तो ये इजी कैटेगरी है, सबसे इजी कैटेगरी, राइट, और बेयर एक्ट से आंसर कर सकते हैं हम। Okay, moving on to the next category number 2। आपकी कैटेगरी नंबर 2 कौन सी है, जजमेंट्स की, ठीक है ना, जिसमें डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, पूछा जाता है ये किसमें, किस जजमेंट में ये कहा हुआ है। For example, in which of the following cases the Supreme Court of India opined that bail is the surety and jail is an exception, और हमें ऑप्शंस दी हुई हैं, राइट। तो इसके अंदर क्या है, हमें अब लर्न करना पड़ेगा। पहले जो बहुत लैंडमार्क जजमेंट्स होती थी ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट वाली जजमेंट्स, वो हमें बेयर एक्ट्स में ही मिल जाती थी, कमेंट्स के अंदर या नोट्स के अंदर। बट अब कमेंट्स और नोट्स वाले बेयर एक्ट्स तो हम लेकर नहीं जा सकते, ना ही हम बुक्स लेकर जा सकते हैं, राइट। तो हमें जजमेंट्स लर्न करनी पड़ेंगी, ठीक है ना। ये वाली टाइप के क्वेश्चन हमें लर्न करने पड़ेंगे, पिछले वाले में हमें सिर्फ ढूंढना है, ठीक है ना, वो प्रैक्टिस हमने करनी है, कैसे करनी है वो मैं अभी बता रही हूँ आपको। पहले हम कैटेगरीज डिस्कस कर लें सो दैट आपको क्लैरिटी हो जाए, सो दैट आपका डर खत्म हो जाए, राइट।
जजमेंट से ही रिलेटेड दूसरे टाइप के क्वेश्चंस क्या आ जाते हैं जिसके अंदर हमें जजमेंट का नाम दे दिया जाता है और हमें कहा जाता है कि ये किस से रिलेटेड है। जैसे Palaka Narayan Swamy versus emperor is a leading case on, और हमें ऑप्शंस दिए हुए हैं। तो जब भी हम जजमेंट्स याद करेंगे तो हम ऑब्वियसली जजमेंट भी याद करेंगे, प्लस वो किस चीज़ से रिलेटेड है ये भी याद करेंगे, बिकॉज क्वेश्चन किसी भी फॉर्म में आ सकता है, हमें जजमेंट का नाम भी पूछा जा सकता है, वो जजमेंट में क्या हेल्ड किया गया है ये भी हमें पूछा जा सकता है, ठीक है ना। तो हमें उसका मेन पार्ट पता होना चाहिए। हो गया, ये टाइप के क्वेश्चंस भी हमें लर्न करने पड़ेंगे क्योंकि जजमेंट टाइप के क्वेश्चंस हैं, ठीक है। कैटेगरी है रीसेंट जजमेंट्स की। तो रीसेंट जजमेंट्स हमें मोस्ट इंपॉर्टेंट जजमेंट्स ही कवर कर कर जानी है, क्योंकि ज़्यादातर आप देखोगे कि आपको लैंडमार्क जजमेंट्स ही आती हैं, ठीक है। फिर भी अगर आप मेरी लीगल करंट अफेयर्स की वीडियो देखोगे या फिर आप मेरी इंपॉर्टेंट सुप्रीम कोर्ट जजमेंट्स वाली वीडियो देखोगे तो आपका ये भी कवर हो जाएगा। You can create your own list and I will also try to create a list for you, right? I will try, ठीक है, तुम भी अपनी क्रिएट करना। For example, recently in which case the Kerala High Court held that a university grant commission criteria which allowed certain relaxation in marks to reserve categories as violation of article 16(1 of the constitution, right? तो हमें रीसेंट जजमेंट्स भी प्रिपेयर करनी है, बट मेजर हमारा फोकस क्या रहेगा अभी तक अगर हम previous year question papers analyse करते हैं तो हमारे लैंडमार्क जजमेंट्स इंपॉर्टेंट है, बट हम रीसेंट भी कवर कर जाएंगे, most important, right? I will try to cover that for you and you also try to cover them yourself, right? हो गया, इतना पार्ट क्लियर है। सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस, ठीक है ना। सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस कैसे होंगे? A resides at Shimla, B at Kolkata, C at Delhi, A B C being together at Banaras, B and C makes a joint promissory note payable on demand and delivered at to A, A may sue B and C, ठीक है ना। तो हमें ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। ये क्वेश्चंस मोस्टली आपको देखेंगे IPC, CPC, illustration based questions होते हैं और illustration is a part of bare act, वो कोई कमेंट या नोट्स में नहीं आते हैं, तो इलस्ट्रेशन हमारे बेयर एक्ट में होंगी, तो we can check it out, ठीक है ना। ये वाले क्वेश्चंस अगर आपको इन क्वेश्चन से डर लगता है तो यू कैन प्रैक्टिस, ठीक है ना। ये हम प्रैक्टिस कर कर जा सकते हैं और इनकी सबसे बेस्ट प्रैक्टिस कहाँ पे होगी? Previous year question papers. Previous year question papers आपको मेरी वेबसाइट पे भी अवेलेबल करवा दूंगी मैं, www.lawgiri.com। 4 to 5 days में आपको सारे previous year question papers at least 5 year तो मैं प्रोवाइड करवाई दूंगी आपको, ठीक है ना। वहां से आप प्रैक्टिस कर सकते हो, ईजी, कोई डिफिकल्ट नहीं है, ईजी है, right. Moving, what should be your strategy for AIBE because only bare acts are allowed. तो हमने देखा तीन टाइप के क्वेश्चन हैं हमारे, एक में तो जिसमें हमें ढूंढना है कि सेक्शन नंबर कौन सा है, कौन सा सेक्शन कौन सी बात करता है, तो वो ईजी है, वो हम कर लेंगे। नंबर 2 हमारे पास लैंडमार्क जजमेंट्स हैं, वो हमें लर्न करनी पड़ेगी। नंबर 3 हमारी है करंट जजमेंट्स जो इंपॉर्टेंट है, रीसेंट इंपॉर्टेंट जजमेंट्स है, वो भी हम कर लेंगे, लर्न करनी पड़ेंगी हमें। और नंबर 4 हमने देखा सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस, राइट, वो हम प्रैक्टिस कर लेंगे।
फिर भी आपको ओवरऑल कैसे प्रिपरेशन करनी है वो मैं समझा देती हूँ। देखिए एनालिसिस ऑफ AIBE 15 क्या था, डिटेल्ड वीडियो अवेलेबल है चैनल पर, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगी मैं आपको। 60 टू 70 क्वेश्चंस आपके ऐसे थे जो ईजी थे and could be answered from the Bare Act, ठीक है ना। 60 क्वेश्चंस, मतलब 70 कह रही हूँ बट मिनिमम अगर लिए तो 60 क्वेश्चंस ऐसे थे कि आप बड़े आराम से, बहुत आराम से आप, अ, बेयर एक्ट में से आंसर कर सकते थे विदाउट कमेंट्स और विदाउट नोट्स वाले बेयर एक्ट में से, राइट। इजी। तो मतलब 40 मार्क्स चाहिए और 60 में से अगर हम 5 भी गलत कर देते हैं, 10 भी गलत कर देते हैं तो 50 मार्क्स तो मेरे आ ही जाएंगे। तो डरने वाली तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। बहुत लोग आपको डराएंगे, ऐसा हो सकता है, वैसा हो सकता है, ये करो वो करो। तो AIBE 15 को देखें तो डरने वाली बात नहीं है, फिर भी हम अपने लेवल की अच्छी प्रिपरेशन कर कर जाएंगे। कैरी इंपॉर्टेंट बेयर एक्ट्स, देखो यार जो मैंने अंडरलाइन किया जहाँ पर आपको बताया कि कौन से बेयर एक्ट्स कैरी करने हैं, प्लीज़ वो आप कैरी करो, राइट। और मेरी सजेशन रहेगी कि कैरी ऑल बेयर एक्ट्स, ठीक है ना, सारे के सारे कैरी कर लो, रिस्क मत लो, बिकॉज इन्होंने थोड़ा सा पैटर्न चेंज किया, क्या कर दे हम कुछ कह नहीं सकते। तो ये वाला पार्ट हमारे हाथ में कि हम सारे बेयर एक्ट्स कैरी कर सकते हैं, right. Carry updated Bare Acts only. AIBE 15 के अंदर कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे जो आप आंसर तभी कर सकते थे अगर आपके पास अपडेटेड बेयर एक्ट्स हो, और मैं यकीन रखूंगी कि अपडेटेड ही होंगे आपके पास क्योंकि आप सब नए बेयर एक्ट्स ही बाय करेंगे। डिस्कस करते हैं कि आपने प्रिपरेशन कैसे करनी है ऑल टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस की। देखिए स्टेप, स्टेप 1 है create a list of important judgments, ठीक है ना। ये जजमेंट्स आपके पास, ये लैंडमार्क जजमेंट्स की भी, लैंडमार्क वाली की तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, प्लस रीसेंट की भी आपने कैरी करनी है, मतलब कैरी नहीं करनी है आपने, ये लर्न करनी है। पिछले वाले बच्चे कैरी कर सकते थे, अब ये आपको लर्न करनी है, ठीक है ना। आपको मेरे चैनल पे भी एक वीडियो मिल जाएगी लैंडमार्क जजमेंट्स, वो जरूर देखिएगा, उसके नोट्स बनाइएगा एंड वो याद करो, इतने में I try to make more videos, right. उसके बाद आप मेरी लीगल करंट अफेयर्स की वीडियो में से भी इंपॉर्टेंट जजमेंट्स नोट कर सकते हैं, right. Step 2 is solve previous year question papers by keeping Bare Acts without notes alongside, ठीक है ना। अब इसमें से आपको जो ढूंढने वाले क्वेश्चन, जिसमें से आपको सेक्शंस फाइंड करने हैं, वो भी क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने की प्रैक्टिस हो जाएगी, प्लस जो सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस है वो भी आपको सॉल्व करने आ जाएंगे, राइट। अब बहुत लॉयर्स तो हैं जो स्टेप 1 और 2 से ही उनका कॉन्फिडेंस बन जाएगा, ठीक है ना, पर बहुत बच्चे होंगे जिनका स्टेप 1 एंड 2 से कॉन्फिडेंस नहीं बनेगा, ठीक है ना। You if you are able to solve most of the questions, मतलब आप अराउंड 60 टू 70 क्वेश्चंस बड़े आराम से सॉल्व कर पा रहे हो ये दो स्टेप्स करने पे ही, then you are good to go, right. उसके बाद you don't need to worry at all, ठीक है ना। और जिनसे नहीं भी हो पा रहा उनको भी वरी करने की जरूरत नहीं है, थोड़ी सी ज़्यादा प्रिपरेशन कर लोगे आप लोग।
If not able to solve questions then step three पे आ जाना है। स्टेप थ्री क्या है हमारा? Start studying from the index of the Bare Act and buy a book for all India bar preparation, ठीक है ना। अब यूनिवर्सल्स की बुक आती है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वो आप बाय कर सकते हैं। यूनिवर्सल्स की ऑल इंडिया बार एग्जाम के लिए बुक आती है, वो आप बाय कर सकते हैं। एंड उसमें से आप सबसे पहले CPC, IPC, Indian constitution, evidence, जो आपके हैवी सिलेबस में निकालो कौन से हैवी आपके यू नो सब्जेक्ट्स हैं वो आप कर लो पहले। जो एट मार्क्स के, टेन मार्क्स के, पहले करो टेन मार्क्स वाले, फिर करो एट मार्क्स वाले, फिर करो फोर मार्क्स वाले, ठीक है ना। जो करने लग जाओ किसमें से, यूनिवर्सल्स की बुक में से। अब यहाँ पे आपको थ्योरी भी दी होगी, तो आप थ्योरी पढ़ना चाहते हो तो थ्योरी भी पढ़ लो, ठीक है। अगर आप सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हो, ओनली क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हो तो ओनली क्वेश्चन सॉल्व कर लो एंड साथ में बेयर एक्ट भी रखो, राइट, साथ में बेयर एक्ट भी रखो, हो जाएगा ये, not at all a problem, कर सकते हैं हम। और भी बहुत सारी ऑल इंडिया बार एग्जाम की बुक्स आती हैं, वो भी बाय कर सकते हैं, ठीक है ना। अब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, तो इंडेक्स में से सेक्शन ढूंढना, फिर उसको खोलना, देखना, पढ़ना, ये सब कुछ आप कर सकते हो, you will get to know how to do, ठीक है ना। अब जो नेक्स्ट चीज़ है वो है try to find out the meaning of different legal terms use. अब आपको अगर या देखो मैं आपको क्लियर करना चाहती हूँ, अगर तो आपने अपने सेमेस्टर एग्जाम्स में अच्छे से पढ़ाई किया ना तो ये एग्जाम आपको डिफिकल्ट नहीं लगेगा। बट अगर आपने अपना सेमेस्टर एग्जाम्स अपने कॉलेज में अच्छे से पढ़ाई नहीं करी है तो थोड़ी सी मेहनत यहाँ पर डालनी पड़ेगी, राइट। तो अब जो टर्म का लीगल टर्म आई कोई जिसका मीनिंग नहीं पता, क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो आप, ठीक है ना, या पढ़ रहे हो थ्योरी, उसमें से कुछ समझ नहीं आया तो उसको गूगल करो एंड समझने की कोशिश करो, स्पेशली टर्म्स, ठीक है ना। जो क्वेश्चंस में टर्म्स यूज करी हुई है उसका मीनिंग पता होना चाहिए कि अगर ऑर्डर यूज किया ना कि ऑर्डर ये रूल ये, तो ये सीपीसी का क्वेश्चन है, ठीक है ना। अगर असॉल्ट वर्ड यूज किया है ना तो मोस्ट प्रोबेबली आईपीसी का क्वेश्चन है, ठीक है ना। अगर बेल के बारे में बात हो रही है ना तो मुझे आंसर सीआरपीसी में मिलेगा। ये सब पता होना जरूरी है, तो आप प्रैक्टिस करोगे आपको पता चल जाएगा। तो ये हमने अपने दिमाग में बिठाना है, ठीक है ना, ये हमने दिमाग में उठाया। Try to revise these terms, try to find out the meaning of different legal terms and words used in the index, ठीक है। Try to revise these terms, you need to remember which legal term is from which subject और टॉपिक, ये जरूरी है, ठीक है ना। अब बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होंगे जिसके अंदर आपको ये नहीं बताया होगा ये कौन से सब्जेक्ट है, मोस्टली बताया होता है, बट कुछ ऐसे भी होंगे, तो प्रैक्टिस कर कर जाओगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, ठीक है ना। मैं भी आपके साथ प्रैक्टिस करवा दूंगी आपकी, मैं सेशंस ले लूंगी, ठीक है ना। अगर आप कहोगे तो कमेंट करके बोलो कि सेशंस लेने चाहिए मुझे या नहीं। अगर बोलोगे हाँ, बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि हाँ सेशंस लो, तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं ले लूंगी, ठीक है। You can also make a list of these words from different subjects. अगर प्रॉब्लम आ रही है तो इन डिफरेंट सब्जेक्ट्स में से जो मतलब क्वेश्चन सॉल्व करोगे जिस भी प्रैक्टिस बुक में से, जहाँ पे आपको लगे ना हाँ ये टर्म यूज करी गई है और ये इसकी टर्म है, तो वो आप नोट कर लो, राइट। या इंडेक्स में से जब आप गो थ्रू हो रहे हो तो आप जब इंडेक्स पढ़ोगे ना तो आपका थोड़ा थोड़ा ग्रास्पिंग होने का चलने लग जाएगा, राइट।
स्टेप सिक्स क्या है, start studying subjects of which there are no bare acts. अब अगर ज़्यादा ही डर लग रहा है तो जो जिनके बेयर एक्ट्स नहीं आते वो वाले सब्जेक्ट्स भी आप कवर कर सकते हैं, उनकी मैंने आपको लिस्ट दे दी, वो भी आप यही जो बुक है जो AIBE की बुक मैं कह रही हूँ उसमें से आप पढ़ लीजिए एंड क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए। That's all you need to do, not to worry at all, right. अगर कोई और प्रॉब्लम आ रही है कमेंट्स में मुझे बताओ, I would try to take sessions, ठीक है ना, हम लाइव सेशंस कर लेंगे जिसके अंदर आप क्वेश्चंस का आंसर दे सकते हो, एंड अगर कोई प्रॉब्लम है तो obviously I will answer to it, right. Stay till the end of the video. I'm going to give you some bonus tips. You are the true Lawgirians because you're watching the entire video. सबसे पहला बोनस टिप मैं ये दूंगी कि हर या most of the bare acts के हमारे शॉर्ट फॉर्म्स होते हैं। फॉर एग्जांपल HAMA, इसकी फुल फॉर्म मुझे बताओ अगर आपको पता है, नहीं तो सर्च करो and comment, right. Full forms पता होनी इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कई बार क्वेश्चन में सिर्फ शॉर्ट फॉर्म मेंशन होती है और आपको पता नहीं चलता ये कौन से बेयर एक्ट का सब्जेक्ट का क्वेश्चन है, राइट। तो वो हमें नहीं करना है, नंबर वन। नंबर टू, जहाँ पे भी आर्टिकल वर्ड यूज किया है, ठीक है ना, आर्टिकल 14 क्या है, आर्टिकल 121 क्या है, 151 क्या है, 44 क्या है, तो इसका मतलब क्या है, वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है, ठीक है ना। मोस्ट ऑफ द चांसेस, मतलब चांसेस यही है कि वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का बेयर एक्ट उठाओ और आपको आंसर मिल जाएगा। थर्ड बोनस टिप जो मैं आपको देना चाहती हूँ वो है कि section 2 of most of the bare act consist of definitions. कोई भी डेफिनेशन अगर पूछे उस बेयर एक्ट का सेक्शन, uh, 2 खोलो एंड आपको chances, high chances are there कि आपको आंसर मिल जाएगा। तो ये थे आज के 3 bonus points. Guys, that's it for today's video. I hope ये वीडियो आपको हेल्प करेगा। I am sorry for the delay and I am sorry कि मैं आपको ज़्यादा इन्फॉर्म नहीं रख पाई because I wasn't well, ठीक है ना। एंड आपको मेरी और क्या हेल्प चाहिए, मैं आपकी कैसे और हेल्प कर सकती हूँ, आप क्या प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हो, मेरे साथ कमेंट सेक्शन में शेयर करो, राइट। लैंडमार्क जजमेंट्स पे कैसा चाहते हो आप, क्या चाहते हो वो मुझे बताओ, so that I can help you in the way you want me to help you, right. अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल बटन पे भी हिट कर देना, सो that आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करो, because I am going to try to help you in every manner I can. अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो कमेंट्स में मुझे बताओ। चेक द डिस्क्रिप्शन बॉक्स, उसके अंदर लैंडमार्क जजमेंट्स की एक वीडियो मैंने मेंशन की हुई है जिसके आप आज ही नोट्स बना सकते हैं, लर्न करना स्टार्ट कर सकते हैं। नंबर 2, AIBE 15 की वीडियो जरूर देखना जिसमें मैंने क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस किया है, उससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि क्वेश्चंस इजी ही थे, डिफिकल्ट नहीं थे। और जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ प्रिपरेशन करने के लिए, तो आप मतलब अच्छा प्रिपरेशन होगा आपका, तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, right. Law Giri signing off, I see you super soon, bye and take care.